हेलो एवरीवन, मेरा नाम मंजू है और आपका मेरे यूट्यूब चैनल Badhan creations में बहुत ही स्वागत है। तो आज मैं बहुत ही स्पेशल वीडियो लेके आई हूँ जो आजकल बहुत ट्रेंड में है। तो देखिए, आज की वीडियो में मैं आपके साथ ये बहुत ही सुंदर नेक का डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ। ये बैक नेक का डिज़ाइन आजकल बहुत ट्रेंडिंग है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये मैंने बैक पार्ट को बिछा लिया है, इसमें मैंने लाइनिंग अटैच करी हुई है। इस पर हम पहले मार्किंग करेंगे। तो मार्किंग करने के लिए सबसे पहले हमें इसे फोल्ड करके इसका सेंटर पार्ट मार्क करना है। तो इसका सेंटर मार्क करने के लिए आपको ऐसे कपड़े को फोल्ड करना है। अगर आपका कपड़ा लाइनिंग वाला नहीं है तो आप सिंपल कुर्ती के बैक पार्ट को ऐसे कर लीजिए और इसमें से सेंटर को ऐसे मार्क कर लीजिए। सेंटर मार्क करने के बाद इसको हम ऐसे बिछा के रखेंगे और यहाँ से ऊपर की तरफ से हम यहाँ पे 11 इंच पे मार्किंग करेंगे। ये देखिए, दोनों तरफ से मैंने 11 इंच पे मार्किंग कर दी है और इस लाइन को हम सीधा कर लेंगे। और इन दोनों के बीच में हमने जो गैप रखा है वो मैंने 8 इंच का रखा है। मतलब सेंटर जो हमने सेंटर मार्क किया है वहाँ से 4 इंच एक साइड पे और 4 इंच दूसरी साइड पे। आप इसे कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने अपनी मेज़रमेंट आपके साथ शेयर करी है। उसके बाद इन निशानों को नीचे तक हम ऐसे ही मिला देंगे और सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ से यहाँ तक हम इसकी जो लेंथ रखेंगे वो 9 इंच पे रखेंगे। तो ये देखिए, 9 इंच पे मैंने इसकी मार्किंग कर ली है। अब यहाँ से हम इसके ऊपर निशान लगाएंगे। तो इसके ऊपर निशान आपको किस तरह से लगाने हैं ये ज़रा ध्यान से देख लीजिए। आपको यहाँ पे 9 इंच का हाफ कर लेंगे तो ये यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा और फिर यहाँ से भी इसका हाफ कर लेंगे तो इस तरह से हम इसके निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे टोटल 5 मार्क लगा लिए हैं मैंने। इसी तरह से इधर भी मैं इसी तरह से मार्किंग कर लूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पे भी 5 निशान लगा लिए, तो दूसरी साइड पे भी 5 निशान लगा लिए। अब आगे का काम हमारा मशीन पे है, तो चलिए मशीन पे चलते हैं। तो ये देखिए, ये हमने की जो मार्किंग करी है अभी आपको दिखाई है, ये वो मार्किंग है। उसके बाद हम एक पट्टी कट करेंगे इसकी लूप्स बनाने के लिए। तो आप लगभग 1.5 इंच चौड़ी पट्टी को लेंथ में अपने अकॉर्डिंग कट कर लीजिएगा। उसके बाद हम इसे दोनों साइड से फोल्ड करेंगे इस तरह से और ऊपर से तीसरे फोल्ड पे stitching करेंगे। इस तरह से मैं इसके ऊपर स्टिच कर दूंगी। गाइज़, अगर आप मेरी वीडियो में यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस को आ, मेरे चैनल पे देखने से मिस ना करें। और आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँगी।
इससे पहले भी मैंने बहुत से आइडियाज़ और बहुत से stitching के stitching और कटिंग के वीडियोस आपके साथ शेयर कर रखे हैं, आप उन्हें भरपूर प्यार दे रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सारी वीडियोस को ज़रूर विज़िट करिएगा और अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा। अब देखिए इसी तरह से मैंने इसकी दूसरी साइड पे भी टॉप स्टिच लगाते हुए इसकी फिनिशिंग कर दूँगी इस तरह से। तो ये हमारी एक लूप सी बन जाएगी। ये देखिए इस लूप को बनाने के बाद अब हम इसको दो दो इंच की लूप के पार्ट्स को कट कर देंगे। इस लूप में से देखिए दो दो इंच के मार्किंग करते हुए हम यहाँ पे पट्टियाँ तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने ये इस जो हमने लूप बनाई है उसमें से छोटी छोटी सी दो दो इंच की पट्टियाँ कट कर ली हैं। उसके बाद हम इन दोनों इन एक एक पट्टी को लेते जाएंगे और जहाँ पे हमने मार्किंग करी हुई है उसके ऊपर स्टिच करते जाएंगे इस तरह से। यहाँ पे इस तरह से हम इसे स्टिच करेंगे। यहाँ पे भी मैंने एक पट्टी को लिया और यहाँ पे स्टिच कर दिया। उसके बाद देखिए एक्स्ट्रा धागे की कटिंग कर देंगे और जो भी लूप में से एक्स्ट्रा जो कपड़ा निकला हुआ है उसकी कटिंग कर देंगे। अब कटिंग करने के बाद ये जो सिलाई आई है इसी सिलाई के ऊपर हम जैसे प्लेट्स डालते हैं या डट्स बोलते हैं आप, उस तरह से हम इसके ऊपर stitching करेंगे, जिससे हमने जो लूप्स लगाई हैं उनकी फिनिशिंग भी हो जाएगी और जो हमने इन्हें स्टिच किया हुआ है वो वाली सिलाई आपकी कहीं पे भी नहीं दिखेगी इस तरह से। तो ये देखिए आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए कितनी फिनिशिंग से ये स्टिच हो गई है और आपकी कोई भी एक्स्ट्रा रफ सिलाई कहीं भी नहीं दिख रही है। इसी तरह से हम इसके दूसरे साइड पे भी इन लूप्स को लगाएंगे तो आपका सेम वही पैटर्न रहेगा। अब आपको दूसरी साइड पे भी लूप्स को ऐसे ही लगाना है। ये देखिए यहाँ पे भी हम इस तरह से इन लूप्स को लगाएंगे। आपको एक एक पट्टी को उठाते जाना है और जहाँ जहाँ हमने मार्किंग करी है पांच जगह पे, आप इस गैप को भी छोटा या बड़ा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। ये मैंने अपनी मेज़रमेंट आपके साथ शेयर की हुई है और इसे बनाने का तरीका आपके साथ शेयर किया हुआ है। आपको जैसे भी कंफर्टेबल लगे आप उस तरह से इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ तक मैंने इसे स्टिच कर दिया है और एक्स्ट्रा धागों कटिंग कर दी है।
उसके बाद जो हमने stitching से बाहर कपड़ा लूप का बचा हुआ है उसकी कटिंग कर देंगे। अब कटिंग करने के बाद यहाँ पे भी हम इसके प्लेट्स की तरह ही डट्स डालेंगे जिस तरह से डालते हैं। तो उसी तरह से जैसे हमने दूसरी साइड पे किया था, इसी तरह से हम यहाँ पे भी इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर भी सिलाई लगा देंगे इस तरह से। ऐसे ध्यान से आपको पकड़ना है और जहाँ पे आपने सिलाई लगाई हुई है उसी के ऊपर हम इसकी भी stitching कर देंगे। इस तरह से हमारे ये बैक पार्ट पे प्लेट्स भी आ जाती हैं, जिन्हें आप डट्स भी बोलते हैं। तो इस तरह से हम इनकी भी इसी तरह से प्लेट्स डाल देंगे। ये देखिए, तो ये दो प्लेट्स हमारी पीछे की साइड पे हो गई हैं, जिनके बीच में हमने लूप्स को भी अटैच कर दिया है। उसके बाद हम इसकी डोरी बनाएंगे। तो डोरी की वीडियो मैंने ऑलरेडी आपके साथ अपने चैनल पे शेयर कर रखी है। अगर आप फिर भी सीखना चाहते हैं तो मैं उसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर कर दूंगी। उसके बाद देखिए, ये मैंने डोरी को बनाया हुआ है। इस डोरी को हम सेफ्टी पिन की हेल्प से इन लूप्स के बीच में इंसर्ट करेंगे, जिससे ये आसानी से इसके बीच में से पास हो जाती है। तो आपको जिस भी हिसाब से कंफर्टेबल लगे आप उस हिसाब से इसके बीच में इसे इंसर्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे हेयर पिन का यूज़ भी कर सकते हैं, जो पतले वाली हेयर पिन होती है। इस तरह से हम इन लूप्स को, इस लूप को क्रिस क्रॉस में, जैसे यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह से आप इसे इंसर्ट करिएगा। इस तरह से इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी और ये बनाने में भी बहुत आसान है। तो अगर आप बिगनर्स हैं और आप इस डिज़ाइन को सीखना चाहते हैं तो अगर आप इस तरीके से इसे बनाएंगे तो ये बिल्कुल परफेक्टली आएगा और बहुत ही आसान है गाइस। एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। और इससे हमारी कुर्ती की फ़िटिंग भी बहुत अच्छी आती है। अगर कुर्ती की फ़िटिंग लूज़ हो तो आप इस इन डोरियों की हेल्प से उसे लूज़ या टाइट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद मैंने इस डोरी के नीचे लटकन लगा दिए थे, तो उन लटकन की वीडियो भी मैं आपके साथ अलग से शेयर करूंगी। ये देखिए, इस तरह से ये हमारा बैक का डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है और यहाँ पे आप इसे टाई कर सकते हैं अपनी आवश्यकता के अनुसार यहाँ पे। और इसमें मैंने अलग से जो लटकन ऐड किए हुए हैं उनकी वीडियो भी मैं आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूँगी। ये देखिए, ये बहुत ही सुंदर लगते हैं और ये बहुत ही सुंदर और स्टाइलिश सा neckdesign बन के तैयार हो गया है। उसके बाद हम कुर्ती की, जैसे नॉर्मल कुर्ती को स्टिच करते हैं उस तरह से हम इसके तीरे अटैच करके, स्लीव्स को अटैच करके फाइनल stitching कर देंगे। और ये बहुत ही सुंदर कुर्ती बनी है। इसकी लुक भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं इसकी फाइनल लुक भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी और समझाने का तरीका कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाइएगा, ताकि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे और आप ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को मेरे चैनल पे सीख सकें बिल्कुल आसान तरीके से। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा किसी ना किसी के साथ।
और इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा बना के, क्योंकि ये बहुत ट्रेंडिंग है और ये बनाना कितना आसान था वो तो आपने देख ही लिया है। इसे पूरा कंप्लीट बनने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेगी, जिसे आप अपने कुर्ती की फिटिंग को अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you.